अच्छा, अब ये मल्टीप्लिकेशन का सवाल है, आपने बीच में सिंप्लीफाई करना है इसको। तो मल्टीप्लिकेशन का हम फार्मूला लगा लेते हैं जो हमने पिछली वीडियो में ड्राइव भी करा हुआ है। तो इसका फार्मूला हम लोग लगा लेते हैं, ये ए रख लेते हैं, ये बी रख लेते हैं, ये सी रख लेते हैं और ये डी है। अच्छा, अब अगर आपने ये फार्मूला नहीं याद तो आप इसको -6 + 3 iota और 4 - 2 iota करके आपस में मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो अभी हम लोग फार्मूला लगा लेते हैं। तो -6, 3 मल्टीप्लाई बाय 4, -2, इसका आंसर जो होगा वो आपके पास ए सी यानी कि -6 मल्टीप्लाई बाय 4, -6 मल्टीप्लाई बाय 4 और फिर -BD, तो ये -3 मल्टीप्लाई बाय डी। फिर इसकी इमेजिनरी टर्म का आंसर होगा AD plus BC, तो ए जो आपके पास -6 है, डी -2 और फिर plus BC 3 multiply by 4, तो ये हो जाएगा आपके पास -24 माइनस माइनस प्लस 6 और ये हो जाएगा आपके पास 6 2 ज़ 12 और प्लस 12। इसमें से माइनस करेंगे तो -18, 24, तो ये आंसर आ जाएगा। यानी कि इसको आप इस तरह भी बोल सकते हैं -18 + 24 iota. तो जिस फॉर्म में उन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है कोऑर्डिनेट की फॉर्म में, तो आपने आंसर भी कोऑर्डिनेट की फॉर्म में लिखना होता है। अब ये डिवाइड का है तो यहाँ पे भी हम लोग जो है डिवाइड का फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं, या फिर आप इसको अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद तो आप इसको इस तरह भी सॉल्व कर सकते हैं, डिवाइडेड बाय -2 और प्लस 2 iota, और फिर Conjugate से मल्टीप्लाई डिवाइड करा के आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद। तो अभी हम लोग इसको फॉर्मूले से ही कर लेते हैं। ये हो गया आपके पास ए बी और ये सी और डी, इन दोनों को डिवाइड कराना है। तो इसका जो आंसर होगा वो डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ आंसर। तो सबसे पहले AC plus BD है, तो ए और सी 8 मल्टीप्लाई बाय -2 और plus BD -4 multiply by 2 और फिर डिवाइड बाय सी स्क्वायर और डी स्क्वायर। तो सी स्क्वायर जो है -2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा और फिर प्लस डी का स्क्वायर 2 का स्क्वायर जो आपके पास 4 हो जाएगा।
इसकी इमेजिनरी टर्म में डिवाइड में तो यही आएगा आपके पास 4 प्लस 4, BC minus AD लिखा हुआ है, तो बी आपके पास आ गया और सी जो आ गया आपके पास -2 आ गया, और फिर माइनस AD, ए जो है वो आपके पास 8 है और डी जो आपके पास 2 है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम लोग। डिवाइड में आएगा आपके पास 16, सॉरी 8 आएगा डिवाइड में। अच्छा, 8 2 ज़ा 16 हो जाएगा और फिर -8, यहाँ पे भी डिवाइड में 8 आएगा, 4 2 ज़ा 8 और फिर -8 2 ज़ा 16। ये हो जाएगा आपके पास -24 अपॉन 8 और ये हो जाएगा आपके पास -8 अपॉन 8। तो ये 3 से कैंसिल हो जाएगा, 8 1 ज़ा 8, 8 3 ज़ा 24, तो आपके पास आंसर आएगा -3, -1। तो इस तरह से आपने इसको फॉर्मूले से करना है। अच्छा, इसको भी फिर वही सेम फॉर्मूले से कर लेते हैं हम लोग। ये भी डिवाइड का ही क्वेश्चन है। 2, 3 डिवाइडेड बाय, अच्छा अब AC plus BD, तो ये आ गया आपके पास A B C और ये D, तो AC 2 multiply by 4 8 हो गया और फिर प्लस BD लिखना है आपने, तो B आपके पास 3 हो गया और D हो गया 3 5 ज़ा 15। अच्छा, अब इसका डिनोमिनेटर भी मैं सॉल्व कर लेता हूँ। CD है, C square plus D square, तो C आपके पास 4 है तो 4 का स्क्वायर 16 और फिर प्लस 5 का स्क्वायर जो 25। फिर इमेजिनरी टर्म इसकी सॉल्व कर लेते हैं। BC आपके पास आ जाएगा, B जो आपके पास 3 है मल्टीप्लाई बाय C जो आपके पास 4 है और फिर माइनस A जो है वो आपके पास 2 है और D जो है वो आपके पास 5 है, और डिनोमिनेटर में यही आएगा आपके पास 16 प्लस 25।
तो ये हो जाएगा आपके पास 41 और 8 प्लस 15
23.
जाएगा 23, कॉमा ये हो जाएगा आपके पास 12 माइनस 10, तो 12 माइनस 10 आपके पास जो हो जाएगा 2 और डिवाइड में वही 41 आ जाएगा। तो हमने इसको मल्टीप्लाई कर लिया, डिवाइड कर लिया सॉरी। अच्छा, फोर्थ में आपने सब्ट्रैक्ट करना है, ये बहुत ज़्यादा आसान है। इसको आप इसी तरह ब्रैकेट से ओपन कर दें, -4 और -3 iota, imaginary number add हो जाएंगे और रियल नंबर ऐड हो जाएंगे। तो 6 माइनस 4 ये रियल नंबर आ गया आपके पास, और फिर प्लस 5 iota माइनस 3 iota, तो ये जाएगा आपके पास 2 और फिर यहाँ पे भी आ जाएगा आपके पास 2 iota. इस तरह आपने दो रियल नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दिया। इसमें आपने एक दफ़ा ऐड करना है फिर सब्ट्रैक्ट करना है, तो पहले इन दोनों को ऐड कर लेते हैं या एक साथ भी कर सकते हैं सारे। 5 minus 6 iota plus 3 plus 4 iota, तमाम ब्रैकेट ओपन कर देते हैं और एक एक दफ़ा ही कर लेंगे। -5 iota और ये माइनस माइनस प्लस 7, तो तमाम रियल नंबर को एक जगह जमा कर देते हैं, 5 प्लस 3 प्लस 7 और फिर imaginary number आ गया आपके पास 6 iota प्लस 4 iota और फिर -5 iota. तो ये आपके पास आ जाएगा 15 रियल नंबर में आ जाएगा और ये फिर ऐड हो के आपके पास आ जाएगा -7 iota. ये सिंप्लीफाई हो गया, ये आपके पास एक सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया, ए प्लस बी iota की फॉर्म में आ गया। इसमें भी ये सिंप्लीफाई करना है और अब इस दफ़ा आपको मल्टीप्लिकेशन जो दी हुई है वो कोऑर्डिनेट की फॉर्म में नहीं दी हुई, आपको जो मल्टीप्लिकेशन दी हुई है ये iota वाली फॉर्म में दी हुई है। तो हम इसको इस तरह भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं बगैर फॉर्मूले के। पहले 4 को दूसरे वाले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कराया, फिर उसके बाद प्लस 5 iota को भी मल्टीप्लाई करा देते हैं इस ब्रैकेट से। तो ये 4 6 24 और फिर 28 iota, 5 6 30 iota और फिर 5 7 35 और ये iota स्क्वायर हो जाएगा। ये iota इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो iota स्क्वायर हो जाएगा। 24 ये दोनों ऐड हो जाएंगे आपके पास, दोनों iota की फॉर्म में आएंगे, तो ये हो जाएगा 30 40 50 8 iota. यहाँ से iota स्क्वायर जो है -1 के बराबर होता है, तो ये -1 यहाँ पर आएगा और वो -35 कर देगा मल्टीप्लाई होके, तो ये -35 हो गया। तो 24 माइनस 35 दो रियल नंबर है, इनको ऐड करा देता है, तो इसका आंसर आएगा आपके पास -11 और ये 58 iota. अब इस क्वेश्चन में आपने डिवाइड करना है और ये iota की फॉर्म में आपको सवाल गिवन है, तो हम इसको बगैर फॉर्मूले के डिवाइड कर देते हैं। अच्छा, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लेके आना है तो आपने इसको simply a plus b iota की फॉर्म में लेके आना है ताकि ये रियल और इमेजनरी पार्ट इसका अलग हो जाए। तो अभी आपको डिनोमिनेटर में भी iota नज़र आ रहा है, न्यूमिनेटर में भी iota नज़र आ रहा है, तो ये रियल और इमेजनरी पार्ट इसका सेपरेट नहीं है। तो सिंप्लीफाई करने के लिए आपने क्या करना है, नीचे से iota ख़त्म करना है। उसका बहुत आसान तरीका है कि आप इसको मल्टीप्लाई करा दें इसके Conjugate से और डिवाइड भी करा दें और मल्टीप्लाई। तो यहाँ +5 iota है तो ये -5 iota हो जाएगा। अब नीचे वाली टर्म जो आपके पास एक फार्मूला बना के देगी और ऊपर आपको एक मल्टीप्लिकेशन मिलेगा, 7 plus 4 iota 8 minus 5 iota, ये एक मल्टीप्लिकेशन आपको मिला और नीचे आपको एक फार्मूला मिलेगा a plus b a minus b वाला फार्मूला मिलेगा आपको। A plus b a minus b ये बराबर होता है आपके पास a square minus b square के। तो नीचे जो आपके पास वही हो जाएगा a square minus b square, यानी कि ये 8 का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो बी में आपके पास 5 भी है तो 5 के ऊपर भी स्क्वायर आएगा, iota के ऊपर भी स्क्वायर आएगा। अच्छा, ऊपर हम मल्टीप्लाई करा देते हैं, पहले 7 को पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करा देते हैं और फिर प्लस 4 iota को पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करा देते हैं। डिनोमिनेटर में आपके पास 64 आएगा, 8 8 ज़ा 64, 5 5 ज़ा 25 और ये iota स्क्वायर जो -1। अब डिनोमिनेटर में से आपके पास imaginary number ख़त्म हो गया। अब 7 मल्टीप्लाई बाई 8 जो आपके पास 56 माइनस 35 iota, फिर प्लस
32.
32 iota और फिर ये प्लस माइनस माइनस 20 और ये iota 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 square हो जाएगा। अच्छा, ये दो ऐड हो जाएंगे, 35 और 32 ऐड हो जाएंगे, तो ये ऐड होने के बाद आपके पास आंसर देंगे 3 iota, और फिर ये -20 है, या iota स्क्वायर जो है -1 के बराबर हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे आपके पास आ जाएगा 64 प्लस 25। अच्छा, फिर ये आपके पास 56, और ये भी आपके पास रियल नंबर बन गया, 20 मल्टीप्लाई बाय -1, तो ये -20 जो है +20 हो जाएगा आपके पास, फिर -3 iota, और ये अच्छा, फिर ये दोनों ऐड होके आपके पास 89 नंबर बनाएंगे, तो 50 60 76 हो जाएगा ऊपर, -3 iota. अब आप जो है डिनोमिनेटर सेपरेट कर लें, 76 divided by 89 minus 3 upon 89 iota. तो ये आपके पास रियल पार्ट आ गया और ये इमेजनरी पार्ट आ गया। अच्छा, अब ये क्वेश्चन सिंप्लीफाई का है। अब कोऑर्डिनेट की फॉर्म में सिंप्लीफाई करना ये बहुत आसान है। पहले इन दोनों को कर लेते हैं, फिर बाद में माइनस कर लेंगे। तो रियल रियल के साथ ऐड हो जाएगा, फिर कॉमा इमेजिनरी जो है वो इमेजिनरी के साथ ऐड हो जाएगा, और फिर माइनस इसको बाद में करेंगे 3 कॉमा -2 को। तो 5 प्लस 4 आपके पास 9 आ गया, और ये आ जाएगा आपके पास 8 माइनस 6 2 माइनस 3 कॉमा -2। अब आप जो है वो दोबारा से इसको परफॉर्म कर लें, रियल रियल से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा और इमेजिनरी इमेजिनरी से, तो ये हो जाएगा आपके पास 9 माइनस 3, फिर -2, सॉरी ये +2 है, और फिर ये माइनस माइनस, तो ये जाएगा 9 माइनस 3 जो आपके पास 6 आ गया, फिर ये हो जाएगा आपके पास 2 प्लस 2 6 कॉमा 4। ये सिंप्लीफाइड आंसर है।
अब ये आपके पास जो है पावर 4 है, तो हम इसको क्या करेंगे, या तो आपको पावर 4 का फॉर्मूला याद हो और नहीं याद तो आप इसको स्क्वायर में ब्रेक कर लें। तो ये 2 2 ज़ा 4 वापस वही क्वेश्चन आपका आ जाएगा। अब होल स्क्वायर का फॉर्मूला हमें पता है, बाहर पावर ऐसे ही रहने देते हैं, अंदर होल स्क्वायर का फॉर्मूला ओपन करते हैं। 2 का स्क्वायर फिर -2ab, ए और बी, फिर प्लस बी का स्क्वायर और बाहर आपके पास होल स्क्वायर चल रहा है। इसको अंदर सिंप्लीफाई करता हूँ तो मैं ये आ जाएगा आपके पास 4 माइनस 4 iota और ये iota स्क्वायर जो आपके पास -1 के बराबर हो जाएगा और बाहर स्क्वायर चल रहा है अभी। 4 माइनस 1 जो आपके पास 3 हो जाएगा, -4 iota. और अब एक और दफ़ा ओपन कर लेते हैं होल स्क्वायर, तो ये पूरा सिंप्लीफाई फॉर्म में आ जाएगा। तो ए स्क्वायर माइनस 2a और बी और फिर प्लस बी का स्क्वायर, तो यानी कि 4 का स्क्वायर और iota का भी स्क्वायर, ये जाएगा 9 माइनस 24 प्लस 16 और ये -1 iota स्क्वायर जो -1 के बराबर होता है। अच्छा, फिर ये -16 हो जाएगा आपके पास, तो ये 9 माइनस 16 को एक जगह रखा और -24 iota, तो 9 माइनस 16 आपके पास बनेगा -7 माइनस 24 iota. तो ये हो गई इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म, रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट अलग अलग सेपरेट हो गया आपके पास। अच्छा, अब यहाँ पे आपके पास माइनस का साइन है, इस माइनस के साइन को बाहर निकालते हैं हम, ये होल स्क्वायर हमारे पास आ गया बाहर। इसमें से अंदर से माइनस का साइन कॉमन निकालते हैं तो आपके पास बचेगा 1 प्लस iota अंडर रूट 3। अब ये स्क्वायर जो है इस माइनस साइन को ख़त्म करेगा तो आपके पास बन जाएगा a plus iota under root 3 का होल स्क्वायर। स्क्वायर जो माइनस साइन को ख़त्म कर देता है। अब इसको ओपन कर लेते हैं हम, ए का स्क्वायर प्लस 2a और बी आ जाएगा आपके पास, अच्छा, फिर अब बी का स्क्वायर आ जाएगा आपके पास, प्लस बी का स्क्वायर, iota का स्क्वायर और अंडर रूट 3 का भी स्क्वायर। ये आपके पास हो जाएगा 1 plus 2 under root 3 iota, iota square minus 1 के बराबर होगा और स्क्वायर रूट को कैंसिल करेगा तो ये 3 आ जाएगा आपके पास। तो ये -3 बन जाएगा और ये रियल नंबर के साथ आके ऐड हो जाएगा -3। आपके पास आंसर आएगा -2 प्लस 2 अंडर रूट 3 iota. ये हो गई इसकी simplified form, a plus b iota में हमने चेंज कर दिया। अब अगर आपको इसमें भी फॉर्मूले में मसला हो रहा है तो ए माइनस बी वाला आपको फॉर्मूला याद होगा, तो इसको इसी तरह से ही कर लेते हैं। ए माइनस बी वाली टर्म में आप इसको रख लें। अब आप इस पर ए माइनस बी iota का, sorry a minus b whole square का फार्मूला अप्लाई करते हैं। तो ए का स्क्वायर, ये ए में ये दोनों टर्म है, फिर -2a और बी और फिर प्लस बी का स्क्वायर, तो ये जाएगा आपके पास -1, ये 3 आ जाएगा आपके पास यहाँ पर 2 अंडर रूट 3 iota और प्लस 1 हो जाएगा -3 और प्लस 1 इसके साथ आ जाएगा, दोनों रियल नंबर है और ये आपके पास imaginary number आ गया। तो इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म जो होगी वो होगी -2। अब क्यूब आ गया, इसको आप जो इस तरह से ब्रेक कर लें या फिर अगर आप डायरेक्ट इसमें फॉर्मूला लगाना चाहें, वैसे अगर इस तरह ब्रेक कर लें स्क्वायर में और फिर इसका जो आंसर आया उसको आप इससे मल्टीप्लाई कर लें। लेकिन क्यूब का फॉर्मूला हम ओपन कर लेते हैं। इसमें क्यूब का फॉर्मूला ये होता है ए प्लस बी का होल क्यूब अगर हम फाइंड आउट करें तो वो होता है a cube plus 3a square और बी आएगा, फिर एक और पावर कम होगी और बी का स्क्वायर और फिर प्लस ए की पावर ख़त्म होगी और बी का क्यूब आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो ये वाला तरीका हम नहीं कर रहे कि स्क्वायर और पावर 1 में ब्रेक करें, हम डायरेक्ट इसको फॉर्मूले से ओपन कर लेते हैं।
तो ए का क्यूब फिर प्लस 3 ए का स्क्वायर और बी आ जाएगा, फिर प्लस 3 ए और बी का स्क्वायर, फिर प्लस बी का क्यूब। ये जाएगा आपके पास 1 प्लस 3 iota, ये iota स्क्वायर जो है वो -1 के बराबर आ जाएगा। फिर प्लस इसको हम स्क्वायर, और अब ये क्योंकि ऑड नंबर आ गया तो प्लस 1 इसमें से सेट हटाना है तो ये इवन बन जाएगा। तो ये 2 प्लस 1 3 होता है। ये इस तरह से आपने इसको इवन पावर में ब्रेक कर लिया। 1 प्लस 3 iota माइनस 3 और iota स्क्वायर -1 के बराबर आ गया और ये iota आ गया आपके पास। अच्छा, अब रियल पार्ट को रियल पार्ट के साथ ऐड करा दें और ये माइनस iota आ गया, तो आपके पास आंसर आएगा -2 और प्लस 2 iota. तो ये सिंप्लीफाइड फॉर्म में रियल और इमेजिनरी पार्ट इसका सेपरेट हो गया। अब इसमें डिनोमिनेटर में से आपने ये हटाना है imaginary number, ताकि आपको एक सेपरेट पता चल सके। तो उसके लिए आप इसके Conjugate से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं। तो अंडर रूट 2 प्लस iota ऐसे ही रहेगा। 2 माइनस iota का Conjugate जो होता है वो होता है अंडर रूट 2 प्लस iota. Conjugate में जो है सिर्फ आप इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज करते हैं। यहाँ नीचे आपको a plus B iota का फॉर्मूला बनता हुआ नज़र आ रहा है, a minus B और a plus B, और ऊपर आपको एक मल्टीपल मिलेगा आपको एक, वो बिल्कुल ही सेम है आपके पास। तो इसको भी होल स्क्वायर वाले फॉर्मूले से ओपन कर लेते हैं। तो नीचे आएगा आपके पास a square minus b square. अच्छा, ऊपर जो आप इसको होल स्क्वायर कर लें फिर, ताकि एक ही स्टेप में हम इसको ओपन कर लें। बेसिस सेम है तो पावर ऐड हो गई और फिर होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं। तो ए स्क्वायर सबसे पहले लिखेंगे, फिर प्लस 2 ए और बी, फिर प्लस बी का स्क्वायर।
और नीचे वाली टर्म में आपके पास पूरा रियल पार्ट आ जाएगा। ये स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा तो 2 आ जाएगा, और फिर माइनस iota स्क्वायर जो होता है आपके पास -1 के बराबर होता है। अच्छा, ये भी कैंसिल होगा 2 से रूट, तो ये 2 हो जाएगा प्लस 2 अंडर रूट 2 iota और iota स्क्वायर -1 के बराबर। नीचे आ जाएगा आपके पास 2 प्लस 1। ऊपर रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ ऐड कराते हैं, इमेजिनरी पार्ट आपके पास एक ही टर्म है, 2 माइनस 1 1। और साथ ही साथ जो हम लोग ये सेपरेट भी कर लेते हैं इसका डिनोमिनेटर, तो इसका रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट सेपरेट हो गया, तो ये सिंप्लीफाई फॉर्म आ गया आपके पास। अच्छा, इसको भी जो है हम लोग पहले तो आप इसको सिंप्लीफाई करें कि ये दो मल्टीपल फॉर्म है, इसको मल्टीप्लाई करा दें। ये क्योंकि डिनोमिनेटर में आपके पास सेम वैल्यू है तो बेसिस सेम है, तो पावर ऐड हो जाएंगी। होल स्क्वायर वाले फॉर्मूले से अब इसको ओपन कर लेते हैं नीचे, और ऊपर भी इसी तरह ओपन कर लेते हैं। ये जाएगा आपके पास 1 का स्क्वायर ए का स्क्वायर माइनस 2 ए और बी, और फिर आपके पास प्लस बी का स्क्वायर। ऊपर मल्टीप्लाई कराते हैं, पहले 1 इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा, 2 माइनस iota हो जाएगा, फिर iota इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा तो आपके पास आएगा प्लस 2 iota और माइनस iota स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा 2 माइनस iota और प्लस 2 iota ये ऐड हो जाएंगे तो आपके पास प्लस iota हो जाएगा, और ये माइनस iota स्क्वायर जो आपके पास -1 के बराबर आ जाएगा। अच्छा, नीचे आपके पास है 1 minus 2 iota, iota square -1 के बराबर हो गया।
तो ऊपर आपके पास बच रहा है 2 और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो 2 प्लस 1 और ये प्लस iota सेपरेटली आ गया। नीचे आपके पास 1 और -1 कैंसिल हो रहा है, तो नीचे आपके पास -2 iota बच रहा है। अच्छा, ऊपर आपके पास है 3 प्लस iota और नीचे है आपके पास -2 iota. अब ये आसान है कि आपके पास सिर्फ इमेजिनरी टर्म है तो हम इसको iota से मल्टीप्लाई करा देते हैं डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर, तो नीचे से तो आपके पास ख़त्म हो जाएगा ये iota स्क्वायर बन के। तो ऊपर वाली टर्म को भी हमने iota से मल्टीप्लाई कराया और इसी तरह नीचे वाली टर्म को भी मल्टीप्लाई करा देते हैं iota से। तो ऊपर आपके पास बनेगा 3 iota और प्लस iota स्क्वायर, नीचे आपके पास आ जाएगा -2 iota square. Iota square जो -1 में कन्वर्ट हो गया, रियल नंबर बन गया, और यहाँ पर 3 iota ये भी -1 में चेंज हो जाएगा iota स्क्वायर। आपके पास ऊपर आएगा 3 iota -1 और नीचे आपके पास आएगा 2। अब इसका रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट अलग कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा 3 iota, इसको फ्रैक्शन ब्रेक कर लेते हैं -1/2, और फिर इसको a plus iota B की फॉर्म में लिख दें। ये हो गया आपके पास रियल पार्ट और प्लस 3/2 ये हो गया आपके पास इमेजिनरी पार्ट। इसको जो आपने Conjugate से मल्टीप्लाई डिवाइड कराना है ताकि नीचे से iota ख़त्म हो आपके पास, और ऊपर होल स्क्वायर पहले हम लोग साथ ही साथ खोल लेते हैं, तो आपके पास 2 का स्क्वायर, ए का स्क्वायर, फिर प्लस 2 ए और बी, फिर प्लस बी का स्क्वायर, तो ऊपर है तो हमने इस तरह से ओपन कर लिया। अच्छा, नीचे वाला iota ख़त्म करने के लिए आपने इसके Conjugate से मल्टीप्लाई डिवाइड कराना है। Conjugate जो होता है वो सिर्फ इमेजिनरी पार्ट जो होता है उसका साइन चेंज करता है, तो सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज कर दिया हमने। नीचे आपको एक फार्मूला मिलेगा, minus 4 iota, a minus b a plus b का फॉर्मूला मिलेगा। अच्छा, ऊपर हम सिंप्लीफाई करते हैं। ऊपर जो हमारे पास है 4, 2 2 ज़ा 4 हो जाएगा, फिर प्लस 2 2 ज़ा 4 iota, और iota स्क्वायर जो है वो -1 के बराबर आ जाएगा। अच्छा, ये बीच में मल्टीप्लाई है तो ये ब्रैकेट में ही रख दें हम इसको पूरा, और फिर दूसरी साइड है आपके पास 3 प्लस 4 iota. नीचे आपको फार्मूला मिलेगा a square minus b square. अच्छा, ऊपर वाली ब्रैकेट हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं तो 4 माइनस 1, ये रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ ऐड हो सकता है, तो 4 माइनस 1 हो जाएगा और वो हो जाएगा 3 प्लस 4 iota. और इसी तरह आपके पास एक और टर्म है 3 प्लस 4 iota. अब ये दोबारा से आपको ब्रैकेट सेम मिल गया तो बेसिस सेम है, तो पावर ऐड करके हम अपना आसान सा फॉर्मूला लगा लेंगे a plus b whole square का। नीचे आपके पास बनता है 9 माइनस 16 और -1, iota स्क्वायर -1 के बराबर हो गया। अच्छा, ऊपर आपके पास फार्मूला बन गया था, फार्मूला ओपन करते हैं तो ये जाएगा a square plus 2ab और फिर प्लस बी स्क्वायर। अच्छा, नीचे हो गया आपके पास 9 माइनस माइनस प्लस 16, नीचे डिनोमिनेटर में आ जाएगा आपके पास 25, ऊपर आएगा 9, 3 का स्क्वायर 9 और 2 3 ज़ा 6, 6 4 ज़ा 24, फिर 4 4 ज़ा 16 और iota स्क्वायर -1 के बराबर। तो ये 16 मल्टीप्लाई बाय -1 -16 हो जाएगा और वो 9 के साथ जाके ऐड होगा, 6 माइनस 16, 9 माइनस 16 24 iota.
ये हो जाएगा -7। अब डिनोमिनेटर ब्रेक कर लेते हैं, ये फ्रैक्शन को हम लोग ब्रेक करते हैं, तो ये आएगा -7 upon 25 minus 24 upon 25 iota. तो ये रियल और इमेजिनरी पार्ट सेपरेट हो गए, तो ये आपके पास जो है सिंप्लीफाइड फॉर्म है ये आपके पास। इसको भी हम इसी तरह कर लेते हैं। पहले ये नीचे से आप होल स्क्वायर ओपन कर लें, 2 का स्क्वायर माइनस 2 ए और बी, ए प्लस बी स्क्वायर। तो नीचे आपने होल स्क्वायर का फॉर्मूला ओपन कर लिया, सिंप्लीफाई करते हैं नीचे से, 2 2 ज़ा 4 माइनस 2 2 ज़ा 4 iota, iota स्क्वायर जो है वो आपके पास -1 के बराबर आ जाएगा। 4 माइनस 1, ये रियल और रियल पार्ट ऐड हो जाएंगे, 4 माइनस 1 3 माइनस 4 iota. अब डिनोमिनेटर जो है आपके पास जो है एक स्टैंडर्ड फॉर्म में बन गया है, और डिनोमिनेटर से आपने iota ख़त्म करना है तो इसके Conjugate से मल्टीप्लाई और डिवाइड करा देंगे। ये हो गया 3 माइनस 4 iota. Conjugate से मल्टीप्लाई डिवाइड कराएंगे, Conjugate जो होता है सिर्फ इमेजिनरी पार्ट इसका चेंज होगा, उसका साइन चेंज होगा। नीचे आपको a square a plus b a minus b का फॉर्मूला मिलेगा। अच्छा, ऊपर जो है वो 1 से मल्टीप्लाई होके 3 प्लस 4 iota ही रह जाएगा सिर्फ। नीचे आपके पास आएगा 3 ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, 3 3 ज़ा 9 माइनस 4 4 ज़ा 16 और iota स्क्वायर माइनस 1।
9 प्लस 16 25। अब हम अपना फ्रैक्शन ब्रेक कर लेते हैं ताकि रियल और इमेजिनरी पार्ट अलग हो जाए। आपको मिलेगा 3/25 रियल पार्ट और प्लस 4/25 आपको मिलेगा।